हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू मैं चैनल का ऐसे हो आप लोग आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो आज हम बनाएंगे आलू मटर की सबजी और आज मैं बहुत ही बढ़ियां से रेश्पी आप लोगों साथ सेयर करने वाली हूँ तो पूरा वीडियो जरूर देखे करों में काटा है और यह मीडियम साइज का अलू मैंने लिया है काट करके मैंने अच्छे से दो लिया है यहां 200 ग्राम मटर का दाना लिया है हमने और यह चार टमाटर है मेडियम साइज का पंदरा बीस लैसून एक इंच अद्रक है चार पांच हड़ी मिर्च तो यहां इन सब चीजों का हमें पेश्ट बनाना है और यहां एक बड़े साइज का प्याज है जिसको मैंने बाड़िक काट लिया है तो सबसे पहले हम आलू और मटर को पांच मिनुट बोल कर लेंगे तो दोनू चीजों को एक साद ही हम डाल देंगे और इसको 5 मिनट तक बोल कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे तो चलिए हम इसको बोल होने के लिए रख देते हैं और तब तक हम इदर बागी का काम कर लेते हैं और इदर हम जब तक हमारा मटर उबल रहा है तब तक इदर हम टमाटर और अधरक लसुन हरी मिर्च का हम पेश्ट बना लेते हैं तो इसको हम डालेंगे मिकसर जार में और बहुत ही बढ़ियां फाइन साइस का हम पेश्ट बना लेंगे अच्छा स्मूध पीस लेना है आपक और यहां देखिए फाइन पेश्ट बनकट के तयार है और इधर हमारा मटर आलू भी उबल गया है पांच मिनट में इसको बाल लिया है मीडियम फ्लेम पे तो इससे मटर थोड़ा सॉप्ट हो जाता है चलते हम इसको बनाने के लिए तो यहां हमने गैस पर करा ही रखा है एक बरा चमच हम तेल डालेंगे और तेल जब गर्म हो जाए तो दो सुखी लाल मिर्च एक दाल चीनी का टुकड़ा दो बड़ी इलाची गयस के फ्लेम को हमने मीडियम पे रखा है एक छोटी चमच जीरा डालेंगे सारे खड़ी मसाले को पकने देंगे इसके बाद हम इस मेडियम रखेंगे तो यहां देखे प्याज का कलर जो पूरी तरिकी से चैंज हो चुका है अच्छा वरॉन हो गया है और यहां पहले मतर में से और दून चीजों को बाद में अलग कर लेना है और यहां आलू डाल देंगे हम जब अँमारा प्याज भून जाए चार से पा जब आलो हमारा अच्छे से भून जाए तब हमें डाल देना यहाँ पर टमाटर और अधरा खड़ी में चला है सुनका पेश्ट तीन-चार मिनट इसके साथ ही हम इसको भूनेंगे ताकि यह अच्छे से पक जाए जो पेश्ट है इसको भी अच्छे से पकाना जरूरी है और यह देखे काफी अच्छे से ड्राय हो गया यह और चलाना आपको नहीं छोड़ना है ताकि यह लगे न नीचे से अगर चलाना छोड़ देंगे तो नीचे जल जाएगा अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के नुसर नमक और और दो चमच धनिया पॉडर एक चमच लाल मिर् और लो फ्लेम पे हम इसको साड़ी सूखे मसाले को मिला लेंगे पहले और जब मसाल अच्छे से मिक्स हो जाए वापस हम गैस के फ्लेम को मीडियम पे कर लेंगे इसके बाद यहां पर हम डालेंगे मतर और अब हम मसाले और मतर के साथ इसको 3-4 मिनट तक और भूनेंगे त तो यहां आपको लगातार चलाते हुए भूनना है तो यहां देखिए 4-5 मिनट हो चुका इसको भूनते हुए, आप चाहिते सबजी को ऐसे भी अकिलना सकते हैं यहां हम इसमें gravy के लिए पानी डालेंगे तो आपको जितनी gravy चाहिए उतना पानी डाल लीजए मैंने यहां पर total घेड़ गलास पानी डाला है मिला देंगे हम अच्छे से और इसको low flame पे 8 से 10 मिनट के लिए हम पका लेंगे तो चलिए हम इसको 8-10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं और दिखाते हम आपको 10 मिनट बाद तो यहां देखिए सबजी हमारा काफी अच्छे सिपक गया है बहुत ही बढ़ियां तरिके से और अभी यह इसका ग्रेवी जो थोरा पदला दिख रहा है लेकिन यह आलू का सबजी जो गाड़ा हो जाता है मतलब ठंड़ा होने के बाद काफी हद तक यह गाड़ा हो जाता है तो पहले साब को बहुत ज़्यादा गाड़ा नहीं करना है उपर से हम डाल देंगे हड़ा धनिया बस यहां पर हमारा सबजी तयार है गैस को आफ करेंगे अच्छे सम्तनिया पता को भी मिला देंगे और बस गैस को आफ कर देना है 10 मिन थंडा होने के बाद हम इसको सर्व करेंगे तो यहां देखिए 10 मिन थंडा हो गया है इसको हम कर लेते हैं सर्व तो आप इसको रोटी के साथ या चावल के साथ या पराठे पूरी किसी के भी साथ का ये बहुत ही बढ़ियां लगता है आलू मटर का सबजी और खास करके बच्चों को बहुत ही जादा पसंद आता है इस तरीके का सबजी तो यहां मैंने सर्ब कर लिया उपर से डाल देंगे थूरा सा और हरा दनिया